नमस्कार दोस्तों, welcome to GS fighters. दोस्तों, हिंदी सीरीज़ के अंतर्गत हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं उत्तर प्रदेश पुलिस एग्ज़ाम के लिए हिंदी की, और हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश पुलिस एग्ज़ाम का जो हिंदी का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं, समझते हैं और उसके बाद एमसीक्यू की प्रैक्टिस करते हैं उसी टॉपिक से रिलेटेड। ठीक है जी। और यह प्रैक्टिस सेट नंबर 5 है। इसके अंतर्गत हम लोग विशेषण और विशेष्य को डिस्कस करेंगे और उसके बाद एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी करेंगे। ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। ठीक है जी। चलिए विशेषण और विशेष्य का प्रैक्टिस सेट नंबर 5 शुरू करते हैं। विशेषण और विशेष्य। देखिए, विशेषण कहते किसे हैं? संज्ञा अथवा सर्वनाम। संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जैसे गुण, दोष, संख्या, परिणाम, छोटा, बड़ा, काला, गोरा, चतुर, दयालु, लंबा, छोटा, इस तरह के जो शब्द होते हैं यही विशेषण होते हैं और ये संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। हमने प्रैक्टिस सेट नंबर 4 में संज्ञा और सर्वनाम को अच्छे से डिस्कस किया है, साथ में उसकी प्रैक्टिस भी की है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्रैक्टिस सेट नंबर 4 को ज़रूर देखिए। उसका जो लिंक है, उस वीडियो का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। ठीक है। देखिए, विशेषण जो होता है ना, ये एक विकारी शब्द होता है जो हर हालत में संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है। जैसे संज्ञा की विशेषता कैसे बताएगा ये? जैसे लोभी, मान लो कोई व्यक्ति है रवि नाम का और वो लोभी है, यानी रवि लोभी है, तो रवि यहाँ विशेष्य हो गया, यानी जिसके बारे में विशेषता बताई गई है वो विशेष्य होता है, और जिस शब्द के द्वारा विशेषता बताई गई है वो विशेषण होता है। जैसे रवि लोभी है तो रवि विशेष्य हो गया और लोभी हो गया यहाँ पर विशेषण। जैसे यानी संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए ही सर्वनाम शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे इतना, कितना, आप, ये थोड़े एग्जाम्पल हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए, यह मेरा पेन है, यह इतना भारी है, यह कितनी दूर है। इस तरह से जो है सर्वनाम विशेषण का यूज़ कर सकते हैं। उसी प्रकार क्रिया से, जैसे चलती ट्रेन, खाया मुंह, नृत्य करने वाली नायिका, पढ़ता बालक आदि। सर्वनाम की तरह विशेषण का प्रयोग होता है, इसको भी आप ध्यान रखना। ठीक है, बस इतना ध्यान रखना है। विशेषण कहते किसे हैं? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को ही विशेषण कहते हैं। विशेष्य कहते हैं किसको? जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई गई हो वह विशेष्य कहलाता है। जैसे गीता सुंदर है, और अभी हमने एक एग्जाम्पल लिया था रवि लोभी है, यानी कि रवि विशेष्य हो गया और रवि की जो विशेषता है वो लोभी है। उसी प्रकार गीता सुंदर है, यहाँ पर जो गीता है वो विशेष्य है क्योंकि गीता की विशेषता बताई गई है। जिस शब्द की विशेषता बताई जाए उसको विशेष्य कहते हैं और जिस शब्द के द्वारा विशेषता बताई जा रही है उसको विशेषण कहते हैं। यानी सुंदर जो शब्द है इसके द्वारा गीता की विशेषता बताई गई है तो ये हो गया विशेषण।
विशेषण के भेद। देखिए, मुख्यतः विशेषण के चार भेद होते हैं। एक गुणवाचक विशेषण, दूसरा परिमाणवाचक विशेषण, तीसरा संख्यावाचक विशेषण और चौथा है सार्वनामिक विशेषण। सार्वनामिक विशेषण को संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। और इनके उपभेद होते हैं, जैसे परिमाणवाचक के निश्चित परिमाणवाचक, अनिश्चित परिमाणवाचक, ये दोनों हो गए। उसी प्रकार संख्यावाचक के होते हैं निश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित संख्यावाचक। फिर निश्चित संख्यावाचक के भी 6 भेद होते हैं, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और उसी प्रकार सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण के भेद होते हैं 4, आप उनको देख सकते हो। बट मुख्यतः आपको बस इतना याद रखना है कि विशेषण के भेद होते हैं 4, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक और सार्वनामिक विशेषण, ठीक है। चलिए बाकी अब हम इनको देख लेते हैं जो चारों मुख्य भेद हैं इसके विशेषण के। पहला है गुणवाचक विशेषण। देखो, ऐसे शब्द जो किसी व्यक्ति वस्तु के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, स्वभाव, प्रकृति आदि का बोध कराते हों। ध्यान रखना, गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, आकृति, ठीक है, इन सब का जो है बोध कराते हों उसको हम गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे सेकंड वाला ऑप्शन देखिए, ये मीठा केला है, यानी कि यहाँ केला जो है ये विशेष्य है, क्योंकि केला की विशेषता बताई जा रही है, इसीलिए ये हो गया विशेष्य। और केला की विशेषता किस शब्द के द्वारा बताई जा रही है, वो बताई जा रही है मीठा के द्वारा, यानी ये मीठा केला है, तो यहाँ पर मीठा हो गया विशेषण, ठीक है। और मीठा इसका गुण है, केला का गुण है मीठा, इसीलिए ये गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। जैसे राम बहुत बलवान है, राम बहुत बलवान है, राम यहाँ विशेष्य है, बलवान उसकी विशेषता है यानी विशेषण है, और जो बहुत लगा हुआ है ना ये विशेषण की भी विशेषता बताता है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, देखो एक होता है विशेषण और एक होता है प्रविशेषण, यानी कि ऐसे शब्द जो विशेषण की भी विशेषता बताएं उनको हम प्रविशेषण कहते हैं। जैसे एक सेकेंड, जैसे राम की विशेषता बताई है किसने, बलवान शब्द ने, और बलवान हो गया विशेषण, ठीक है, लेकिन कितना बलवान है वो, उस शब्द की भी विशेषता बताई है इस बहुत ने, ठीक है, तो बहुत हो गया प्रविशेषण। राम विशेष्य है, बलवान विशेषण है, बहुत जो शब्द है ये प्रविशेषण है, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखना। उसी प्रकार खुशी बहुत खूबसूरत है, खुशी जो लड़की है वो हो गया विशेष्य और खूबसूरत होगी उसकी विशेषता, यानी विशेषण हो गया ये। और इस विशेषण की भी विशेषता बताई है बहुत ने, ये जो शब्द है बहुत, इसने, तो ये हो गया प्रविशेषण। यानी कि मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्दों को प्रविशेषण कहते हैं, ठीक है। चलिए, उम्मीद करता हूँ आप लोगों की समझ में आ गया होगा। गुणवाचक विशेषण के बाद अब है परिमाणवाचक विशेषण। देखो, ऐसे शब्द जो हमें किसी संज्ञा या सर्वनाम की माप तोल या मात्रा का बोध कराते हों उनको हम परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे 1 किलो आटा, आटा कितना है, यानी माप तोल और मात्रा का बोध हो रहा है यहाँ पर। आटा कितना है, 1 किलो।
और 4 किलो मैदा, मैदा कितना है? 4 किलो, यानी मैदा की मात्रा जो मापतोल है उसके बारे में हमें जानकारी मिल रही है, तो इसको बोलेंगे परिमाणवाचक। परिमाणवाचक विशेषण के प्रकार देखिए दो प्रकार होते हैं, एक होता है निश्चित परिमाणबोधक, दूसरा होता है अनिश्चित परिमाणबोधक। जिन शब्दों के द्वारा किसी वस्तु की निश्चित मात्रा का पता चलता हो उसको हम निश्चित परिमाणबोधक या निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे 100 लीटर दूध, दूध का जो हमें मात्रा है उसका पता चल रहा है 100 लीटर है। टोकरी भर के आम, आमों की मात्रा हमें पता चल रही है कि आम टोकरी भर के हैं, ठीक है। और अनिश्चित परिमाण बोधक में जिन विशेषण शब्दों से अनिश्चित मात्रा यानी निश्चित नहीं है, जैसे थोड़ा पानी, पानी कितना है? थोड़ा है, निश्चित पता नहीं है कितना है बट थोड़ा है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जो विशेषण शब्द होते हैं उससे अनिश्चित मात्रा का ज्ञान होता है, ठीक है। निश्चित मात्रा का ज्ञान हमें पता नहीं है कि पानी कितना है, बट इतना पता है थोड़ा पानी है, यानी अनिश्चित है हमें। अगला है संख्यावाचक विशेषण। देखिए ऐसे शब्द जो विशेषण के रूप में संज्ञा और सर्वनाम का बोध करवाते हैं, ऐसे शब्दों को संख्यावाचक कहते हैं। सेंटेंस के अंदर आपको नंबर्स दिख जाएंगे, ठीक है, आप इस तरह से इसको याद रखिए। जैसे क्लास में 40 स्टूडेंट्स हैं, 5 केला हैं, ये 2 झंडे हैं, ये 2 कंप्यूटर हैं, पास में 2 हॉस्पिटल हैं, यानी नंबर्स का आपको पता चल जाएगा 1 2 3 10 20 50 100 200 1000 50 50,000 जो भी है, ठीक है। और ये भी संख्यावाचक जो होता है वो भी दो प्रकार का होता है, एक निश्चित और एक अनिश्चित। वही डेफिनेशन है जो हमने पिछले वाली स्लाइड में देखी थी। निश्चित में क्या होता है कि संख्या का हमें पता रहता है कि कितने लोग हैं, प्रॉपर हमें पता है। जैसे मैदान में 50 लोग हैं, 50 हम काउंट कर सकते हैं, निश्चित है 50 हैं। बट मैदान में बहुत सारे लोग हैं, इसको हम कैसे कहेंगे? निश्चित नहीं है ना कितने हैं, काउंट नहीं किए हैं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं, तो ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो गया, ठीक है। चलिए अब है सार्वनामिक विशेषण। हमने आपको बताया सार्वनामिक विशेषण को संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं, ठीक है। ऐसे सर्वनाम शब्द जो संज्ञा से पहले लगकर, ध्यान रखना, संज्ञा से पहले लगकर उस संज्ञा शब्द की विशेषण की तरह विशेषता बताते हों। फॉर एग्जाम्पल के लिए बुक, यहाँ पर क्या है, एक संज्ञा शब्द है, जैसे घड़ी, घर, कार, ये हो गए संज्ञा शब्द। और इनसे पहले जो लगा हुआ है, जैसे किसी की कार, ये जो शब्द लगा हुआ है ये इसकी विशेषता बता रहा है। किसी का घर, मेरी घड़ी, मेरी बुक, यही शब्द हैं जो संज्ञा शब्द से पहले जुड़कर उसकी विशेषता बताते हों, ठीक। हमने आपको बताया कि सार्वनामिक विशेषण को ही जो संकेतवाचक विशेषण कहते हैं, ठीक है। और इसके प्रकार होते हैं 6, मुख्यतः 4 ही होते हैं। संकेतवाचक विशेषण जो होता है, जैसे ये जो हमने रेड रेड करके लिखा है ना, यही है मुख्य जो शब्द हैं ये। संकेतवाचक में मतलब इस किताब को जरूर पढ़िए। कोई व्यक्ति है दूसरे व्यक्ति से कह रहा है, किसी बुक की ओर इशारा करके या उसको दिखाते हुए कह रहा है, यानी संकेत कर रहा है उस किताब की ओर कि आप इस किताब को ज़रूर पढ़िए, यानी संकेत दे रहा है वो उस व्यक्ति को पढ़ने के लिए, ठीक है, उस किताब को पढ़ने के लिए। तो ये हो गया संकेतवाचक। अनिश्चयवाचक, अनिश्चय में मतलब समझ लीजिए कोई चीज़ निश्चित नहीं है। जैसे मुझे कहानी की कोई किताब खरीदनी है, कहानी की बहुत सारी किताबें हैं, कोई किताब खरीदनी है, निश्चित नहीं है कि वही किताब खरीदनी है, लेकिन कोई भी किताब हो, ठीक है, तो अनिश्चित नहीं है, मतलब निश्चित नहीं है, इसीलिए इसको अनिश्चितवाचक बोलेंगे। प्रश्नवाचक में आपको पता होगा, प्रश्नवाचक में प्रश्न पूछा जाता है, जैसे कौन लोग थे वो, आप कल कहाँ गए थे, यानी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्या आपने खाना खाया, इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं वहाँ पर होता है प्रश्नवाचक सार्वनामिक विशेषण। संबंधवाचक सार्वनामिक विशेषण में जैसे उनके घर आज कथा हो रही है, उनके घर आज कथा हो रही है, ये हो गया संबंध, यानी किसी चीज़ का किसी चीज़ से संबंध बताना। जैसे यह पुस्तक मेरी है, तो मेरा संबंध इस पुस्तक से है, ठीक है। देखिए प्रविशेषण की परिभाषा हमने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताई थी कि कुछ विशेषणों के भी विशेषण होते हैं जिन्हें हम प्रविशेषण कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए रवि अत्यधिक तेज छात्र है। देखो रवि तो यहाँ हो गया संज्ञा, छात्र हो गया विशेष्य, यानी रवि जो छात्र है, यानी छात्र यहाँ पर विशेष्य है, और इस छात्र की यानी विशेष्य की विशेषता बताइए किसने, तेज ने। ये जो शब्द है तेज, इसने, तो ये हो गया विशेषण। और इस विशेषण की भी विशेषता किसने बताई है, अत्यधिक शब्द ने, इसको भी ध्यान रखिए। यानी रवि संज्ञा है, छात्र विशेष्य है, इस विशेष्य की विशेषता तेज शब्द ने बताई है जो कि विशेषण हो गया, और इस विशेषण की भी विशेषता बताई है अत्यधिक शब्द ने, तो ये हो गया प्रविशेषण, ठीक है, यानी अत्यधिक यहाँ पर प्रविशेषण है। ओके, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। तुलनात्मक रूप से देखा जाए तो विशेषण की तीन अवस्थाएं होती हैं। कौन कौन सी? एक तो मूल अवस्था होती है, और एक होती है उत्तरावस्था, एक होती है उत्तमावस्था। जैसे हमारे यहाँ देखा होगा आपने, जो हमारा ज्यूडिशरी सिस्टम है, पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता है, फिर हाई कोर्ट होता है, फिर होता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। उसी तरीके से कोई व्यक्ति अच्छा है तो वो तो अच्छा है ही, लेकिन उत्तरावस्था में दो के साथ कंपेयर किया जाता है, जैसे रवि और राहुल। मान लो रवि राहुल से अच्छा है, तो ये होगी उत्तरावस्था। उत्तमावस्था में क्या होता है, रवि सबसे अच्छा है, जितने भी लोग हैं वहाँ उन सब में सबसे अच्छा है, ठीक है, तो ये होगी उत्तमावस्था, यानी सबसे उत्तम वाली अवस्था, सबसे ऊंची अवस्था होगी। जैसे श्रेष्ठ, श्रेष्ठतर, श्रेष्ठतम, श्रेष्ठतम में मतलब उससे ऊपर कोई है ही नहीं, ये समझ लीजिए, ठीक है। चलिए अब हम करेंगे एमसीक्यू की प्रैक्टिस। देखिए हमने जो भी कुछ पढ़ा है, हमने विशेषण पढ़ लिया, प्रविशेषण पढ़ लिया, विशेष्य क्या होता है ये भी पढ़ लिया, और विशेषण के चार भेद कौन कौन से थे, जैसे गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक, संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण, ठीक है।
चलिए, पहला प्रश्न है, चालाक विद्यार्थी से प्रश्न पूछो। इस वाक्य में विशेषण कौन सा है? चालाक विद्यार्थी से। देखो, विद्यार्थी हो गया उसका विशेष्य और चालाक हो गया उसका विशेषण, यानी कि चालाक जो शब्द है इसने बताइए उसकी विशेषता विद्यार्थी की। तो हमसे पूछा क्या है, विशेषण बताना है, तो विशेषण हो गया। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 1। मोहन एक अच्छा विद्यार्थी है। देखो, मोहन एक संज्ञा है, ठीक है, विद्यार्थी एक विशेष्य है और कैसा है, अच्छा, ये हो गया विशेषण। अब देख लीजिए क्या पूछा है इसमें, इसमें पूछा है विशेष्य के बारे में, तो विशेष्य हो गया विद्यार्थी, ठीक है, option number D is the right answer. तीसरा प्रश्न है, आपको बताना है निम्न में से कौन सा विशेषण है, विशेषण बताना है आपको। क्रोधी, यस, पहला ही सही है। राही, कंटक, चुनौती, ये विशेषण नहीं है, ठीक है। निम्न में से एक विशेषण शब्द नहीं है। लाडला, लापता, लांछन, लजीला। देखो ये तो विशेषण है, ये भी है और ये भी है, बट लांछन कोई विशेषण नहीं है, ये विशेष शब्द है, ठीक है। उसी प्रकार ये भी विशेष शब्द है, ठीक। चलिए, पांचवा प्रश्न है, निम्न शब्दों में से एक विशेषण नहीं है। श्रव्य, सर्व या फिर भव्य। देखिए ये जो गर्व लिखा हुआ है ये कोई विशेषण नहीं है, ठीक है। बाकी श्रव्य, सर्व, भव्य ये विशेषण है। तीसरा शब्द है, सॉरी तीसरा जो है शब्द, इसमें कौन सा विशेषण आएगा? देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह से जो क्रम चलता है तो ये सब आएगा क्रमवाचक विशेषण के अंतर्गत, ठीक है। चलिए सातवां प्रश्न है, चौथाई शब्द में विशेषण है। चौथाई, चौथाई को लिखेंगे कैसे, 1/4। अब ये मुझे बताइए ये क्या शब्द कंप्लीट है क्या कोई? ना तो ये 4 है और ना ही ये 1 है, यानी कि इनकम्प्लीट है ये। तो यहाँ पर हो गया अपूर्ण बोधक विशेषण। चौथाई, तिहाई, आधा, ये अपूर्ण बोधक विशेषण होते हैं, ठीक है। ठंडा पानी ठंड पैदा करता है, वाक्य में कौन सा शब्द विशेष्य है? देखिए ठंडा पानी ठंड पैदा करता है, यानी कि जो पानी है वो एक विशेष्य है और पानी की विशेषता क्या है, ठंडा, यानी कि ये हो गया उसका विशेषण। तो हमसे पूछा है विशेष्य, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यानी पानी बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। नौवां प्रश्न है, कौन सा शब्द विशेष्य है? आपको बताना है कौन सा शब्द विशेष्य है। पौष्टिक बिल्कुल विशेष्य है, जी नहीं, पौष्टिक तो है एक विशेषण है ना। पाठकीय भी विशेषण है, भावुक होना, भावुक भी विशेषण है, बट जो विषाद शब्द है ये एक विशेष्य है, इस चीज़ को ध्यान रखना। विषाद जो है एक विशेष्य है। नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है? साड़ी की क्वालिटी बताइए इस शब्द ने, नीली ये जो शब्द है इसने, तो ये हो गया गुणवाचक, ठीक है। साड़ी का गुण कैसा है, वो नीली है, ठीक। ना तो ये संख्यावाचक है और ना ही परिमाणवाचक। परिमाणवाचक में माप तोल जैसी बातें आती हैं, संख्यावाचक में आपको पता होगा संख्याओं का यूज़ होता है, ठीक।
11वां प्रश्न है, विशेषण शब्द का चयन कीजिए। सरपंच, प्रपंच, पहुंच, पांचवा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी एकदम सही है, विशेषण है पांचवा, पांचवा, और ये क्रमवाचक विशेषण है। अभी हमने बताया आपको कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये सब क्रमवाचक विशेषण होते हैं। ठीक है। 12वां प्रश्न है, वह श्रेष्ठ उपासक है, वाक्य में विशेषण कौन सा है? आपको बताना है, विशेष्य बताना है कौन सा है। देखो श्रेष्ठ तो हो गया विशेषण, उपासक हो गया उसका विशेष्य। ठीक है, यानी उपासक जो है कैसा है, श्रेष्ठ है, तो उपासक विशेष्य, श्रेष्ठ विशेषण। ठीक है, तो विशेष्य इसका ऑप्शन नंबर 1, 12 का ऑप्शन नंबर 1 आंसर है। ठीक है। 13वां प्रश्न है, आपको बताना है एक प्रतिभा संपन्न छात्र विशेषण क्या होना चाहिए इसमें, यानी आपको बताना है एक शब्द का इस्तेमाल करना है एक प्रतिभा संपन्न छात्र के लिए। कुशल बोलेंगे उसको? जी नहीं। चतुर? जी नहीं। उसको बोलेंगे मेधावी। जो छात्र पढ़ा लिखा अच्छा होता है, होशियार होता है, उसको मेधावी छात्र बोलते हैं। हर फील्ड में वो अच्छा परफॉर्मेंस करता है, उसको बोलेंगे मेधावी छात्र। ठीक है। 14वां प्रश्न है, काला घोड़ा तेज दौड़ता है। देखो यहाँ पर क्या है, इसमें बताना है हमें क्रिया विशेषण कौन सा है। काला घोड़ा तेज दौड़ता है, इसमें क्रिया विशेषण है तेज, ध्यान रखना। एक तो घोड़ा हो गया विशेष्य, उसकी क्वालिटी बताई किसने, काला ने, ये जो शब्द है काला इसने, ये हो गया विशेषण। हमें बताना है एक और विशेषण है इसमें जो है तेज दौड़ना, क्रिया विशेषण बतानी है ना हमें, खाली विशेषण नहीं बताना। खाली विशेषण बताते तो ये काला शब्द हो जाता, बट हमें क्रिया विशेषण बतानी है। तेज दौड़ना ये उसकी क्रिया और उसकी विशेषता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी एकदम करेक्ट होगा, समझ गए। चलिए ऑप्शन नंबर 14 का आंसर नंबर बी। 15वां प्रश्न है, मीठा अमरूद में मीठा विशेषण किस कोटि का है? मीठा अमरूद, देखो हमने अभी बताया आपको परिमाण से क्या होता है, माप तोल के बारे में पता चलता है, ये तो नहीं होगा। व्यक्तिवाचक भी नहीं होगा। संख्या पता चल रहा है, जी नहीं। गुणवाचक, अमरूद का गुण कैसा है, अमरूद का गुण कैसा है कि वो मीठा है, तो अमरूद के बारे में पता चल रहा है, उसकी क्वालिटी यानी गुण पता चल रहा है। तीनों शब्द किस प्रकार का संख्यावाचक है? देखो हमने आपकी अभी बताया था आपको, दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरह के जो शब्द होते हैं ना, ये तो होते हैं क्रमवाचक। तीनों, चारों, पांचवों, दसों, सौयों, ये समूहवाचक में। ठीक है, इस चीज़ को अभी ध्यान रखना। 17वां प्रश्न है, पुस्तक से कौन सा एक विशेषण बनेगा? पुस्तकीय, पुस्तकालय, पुस्तकें या पुस्तकों? और इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर 1, पुस्तक से विशेषण बनेगा पुस्तकीय। विशेषण के कितने भेद होते हैं? हमने स्टार्टिंग में बताया आपको विशेषण के 4 भेद होते हैं। कौन कौन से? एक गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और होता है संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण। ठीक है, तो ये 4 भेद होते हैं विशेषण के, ध्यान रखना।
और 19वां प्रश्न है, ईमानदार शब्द में कौन सा विशेषण है? ईमानदार शब्द, कोई व्यक्ति है ईमानदार है, तो इसका मतलब उसकी क्वालिटी बताई जा रही है, यानी कि गुणवाचक विशेषण है। ठीक है ना। क्या बात करते हैं आप, 20वां प्रश्न है, क्या बात करते हैं आप, ये जो सेंटेंस है इसमें कौन सा विशेषण है? संकेतवाचक ये तो नहीं है। देखो जहाँ पर भी ये वाला साइन लग जाए, जैसे ये लगा हुआ है, तो ये समझ लेना प्रश्नवाचक है। और प्रश्नवाचक में जो है प्रश्नवाचक सूचक चिन्हों का यूज़ होता है और साथ में क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें, क्या, कौन, कहाँ, कब, कैसे, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल होता है सेंटेंस के अंदर। ठीक है, तो उसको बोलेंगे प्रश्नवाचक विशेषण। तो ये 20 प्रश्न थे विशेषण और विशेष्य टॉपिक से रिलेटेड। ठीक है, और ये रही उनकी आंसर की। आप अपने क्वेश्चंस को मैच कर लीजिए, जितने भी सही हैं और जितने गलत हैं आप अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो। ठीक है, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए। PDF के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सारे टेस्ट की PDF आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी। ठीक, चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.